क्लास नाइन्थ इंग्लिश की questionbank जो एमपी बोर्ड से आई है उसमें कुछ वीडियो पहले बना दिए हैं, चलिए अब आगे देखते हैं। सेक्शन सी जो लिटरेचर है आपका उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहला चैप्टर है आपका द फन दे हैड, ठीक है। What did Tommy find, Tommy को क्या मिला था? तो एक पुरानी किताब मिली थी, तो an old book with yellow crinkly pages, ठीक है। Where did Tommy find the book, Tommy को ये किताब कहाँ से मिली थी? तो इन हिज हाउस, उसके घर से। How old is Margie, तो मार्गी की उम्र क्या थी? तो इलेवन ईयर्स, ठीक है, बी ऑप्शन आएगा। Which year has the story been set in, किस साल में इस कहानी को सेट किया गया है? तो यहाँ आएगा आपका सी ऑप्शन जो है ये आप, आपका आएगा, अ, two thousand one hundred fifteen, seven years. What was strange about the book for Margie, मतलब इस किताब के बारे में क्या चीज़ अजनबी थी, ठीक है। तो क्योंकि उसके जो पेज है वो उस पेज पर क्या है, जो वर्ड है वो प्रिंटेड थे। It's still words printed on page, ठीक है। अजनबी क्या चीज़ लगी मार्गी को इस किताब के बारे में कि जो पेज है इसके उस पेज के ऊपर अक्सर छपे हुए हैं, ठीक है, ये चीज़ उसको जो है स्ट्रेंज लगी। Who was teaching the students in the modern era, मतलब आधुनिक युग में छात्रों को कौन पढ़ा रहा है? तो अ मैकेनिकल रोबोट टीचर, ठीक है, डी ऑप्शन आएगा, अ मैकेनिकल रोबोट टीचर। एक मशीन जो है वो रोबोट वाली वो टीचर के रूप में कार्य कर रहा है। Where was Margie's school, Margie का स्कूल कहाँ है? तो उसके खुद के घर में है, इन हर ओन हाउस, ठीक है, उसके खुद के घर में उसका स्कूल संचालित हो रहा है, उसके है ना उसी कमरे में स्कूल लगता है, है ना। ये पोएम फर्स्ट है आपकी the road not taken. What does yellow woods mean, ठीक है, येलो वुड्स का क्या मतलब है? तो फॉरेस्ट विथ येलो लीव्स, है ना, एक जंग, एक जो है जंगल है, वन है जिसमें येलो लीव्स है। What does poet's long stare at the path signify, मतलब जो है, ये जो है, जो रास्ता है वो किसको प्रदर्शित कर रहा है, किसको दर्शा रहा है, है ना, पोएट लॉन्ग स्टेयर, तो ये आएगा making a choice. Who is the poet of this poem the road not taken, मतलब कौन है द रोड नॉट टेकन के पोएट, कवि कौन है? तो डी ऑप्शन होगा Robert Frost. What does diverge mean, तो डाइवर्ज का मतलब होता है सेपरेट, क्या करना, अलग करना, ठीक है, तो ये आएगा सेपरेटेड, बी ऑप्शन होगा यहाँ पर, है ना। Lesson 2, the sound of music, which award was given to Evelyn in 1991, ठीक है, तो एवलिन को कौन सा अवार्ड दिया गया था 1991 में? तो ये आएगा सोलोइस्ट ऑफ द ईयर, ठीक है, तो यहाँ सी ऑप्शन आपका होगा।
What did Evelyn want to spread through her music? अपने म्यूजिक संगीत के माध्यम से वो क्या चीज़ फैलाना चाहती थी? तो deaf people can learn music, ठीक है, बधिर लोग भी जो है संगीत सीख सकते हैं। What was Ron Frobb's advice to Evelyn? मतलब इस एवलिन को क्या सलाह दी रोन फ्रोब्स ने? तो सी ऑप्शन होगा, to hear the music through other parts of body rather than ears, मतलब कानों के बजाय शरीर के अन्य हिस्सों के माध्यम से संगीत सुनना, ये जो है रोन फ्रोब्स ने उसको एवलिन को ये सलाह दी थी। Which foreign languages did Evelyn learn? तो कौन सी विदेशी भाषाएं जो है उसने सीखी थी? तो आपका जो है तो फ्रेंच और बेसिक जापानीज, मतलब ये दोनों है ना, एक तो जापान देश की भाषा और फ्रेंच है ना, ये दोनों, ठीक है। तो यहाँ डी ऑप्शन होगा बोथ ए एंड सी दोनों, ठीक, ए और सी दोनों लैंग्वेज जो है उसने सीखी थी। What was the name of the master, ठीक है, तो परक्यूशनिस्ट है ना, who praised Evelyn, माने एवलिन की प्रशंसा करने वाले उस मास्टर परक्यूशनिस्ट का नाम क्या था? तो जेम्स ब्लेड्स, ठीक है, बी ऑप्शन होगा यहाँ पर। The shehnai of Bismillah Khan है ना, part two. Where did Bismillah play the shehnai on 15 August 1947? ठीक है, 1947 में जो है बिस्मिल्लाह ने शहनाई कहाँ बजाई थी? तो रेड फोर्ट यानी लाल किले पर, ठीक है, सी ऑप्शन होगा। Which national award was conferred on Ustad Bismillah Khan? मतलब कौन सा राष्ट्रीय अवार्ड जो है प्रदान किया गया था बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को? तो पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण, यानी कि ऑल ऑफ this, उपरोक्त सभी पुरस्कार जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को प्राप्त हुए हैं। चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप जो है क्लास नाइन्थ के प्रश्न बैंक के जो पूरा सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, हर विषय का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। Shehnai is a refined version of which instruments? माने शहनाई जो है वो किस यंत्र का बदला हुआ रूप है? तो वो पुंगी का है ना, ये डी ऑप्शन होगा, पुंगी का बदला हुआ रूप क्या है? शहनाई है। Where was the shehnai played traditionally? मतलब पारंपरिक रूप से शहनाई कहाँ बजाई जाती थी? तो इन टेम्पल्स, मंदिरों में, ठीक है, शादी समारोह में, है ना, शुभ कार्यों में, है ना, ऑल ऑफ the above, है ना, उपरोक्त सभी जगह, तो डी ऑप्शन होगा यहाँ पर। अली बख्श वाज बिस्मिल्लाह, अली बख्श बिस्मिल्लाह के जो है क्या लगते थे, क्या थे? तो ये आएगा सी ऑप्शन अंकल, ठीक है।
Poem to wind, who breaks the shutters of the window, ठीक है, विंडो जो है, जो है खिड़कियों के शटर कौन तोड़ता है, तो यहाँ ऑप्शन आएगा आपका विंड, हवा, ठीक है, डी ऑप्शन होगा 22 का। Name the things the wind had done, उन कामों को लिखिए जो हवा ने किए थे। तो अबाउट, uh, रेन, ठीक है, torn the pages, broke the shutters of the windows, all of this, मतलब ये सभी काम किए थे, ठीक है, बरसात लाना, पेज को है ना फाड़ना, ठीक है, और ये ऑल ये आएगा ऑल ऑफ दिस, उपरोक्त सभी सब कार्य विंड के द्वारा किए गए। Whom does wind god like, तो those who talk to it. Lesson 3, the little girl. Kezia was beaten up with a ruler by her father because, Kezia को पीटा गया था, ठीक है, एक रूलर के, के द्वारा उसके पिता ने, क्योंकि she failed in her exam, वो अपनी परीक्षा में फेल हो गई थी। She disagreed to sleep alone, वो अकेले सोने के लिए जो है असहमत थी। She wanted to eat ice cream, वो आइसक्रीम खाना चाहती थी। या she torn down the papers of his father's speech, या उसके पिता के जो भाषण देने वाले कागज थे वो केजिया ने फाड़ दिए थे, इसलिए डी ऑप्शन होगा, ठीक है, यहाँ पर ये डी ऑप्शन होगा। What did the grandmother give to Kezia when she was sobbing, मतलब जब केजिया जब रो रही थी तो दादी माँ ने उसको क्या दिया था, अ क्लीन हैंकी, ठीक है, एक साफ हैंकी दी थी उसको। Kezia's father could not play because, Kezia के जो पिताजी थे वो पि-, ए, केजिया के साथ नहीं खेल सके क्योंकि, अ, he was a gent, वो एक विशाल थे, या he was old, वह जो एक ब-, जो है ओल्ड व्यक्ति थे, या he was too tired after work, या he had no holiday. तो मतलब ये है कि वह काम के बाद बहुत थक जाते थे, इसलिए वो उसके साथ खेल नहीं सकते थे। He was, uh, too tired after work. Why did Kezia tear the papers, मतलब केजिया ने कागज क्यों फाड़े थे? टू प्ले, ठीक है, खेलने के लिए, या टू क्लीन हर रूम, अपने कमरे को साफ करने के लिए, टू फिल द कुशन, या ऑल ऑफ the above. तो यहाँ सी ऑप्शन होगा कि उसने कुशन को भरने के लिए जो है कागज फाड़े थे, सी ऑप्शन होगा। What did Kezia's grandmother ask her to make, मतलब केजिया की दादी ने उससे क्या बनाने के लिए कहा? तो चपाती या स्नैक्स या गिफ्ट ऑफ, uh, पिन कुशन या नन ऑफ the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये सी ऑप्शन होगा, a gift of pin cushion, ये गिफ्ट देने के लिए दादी ने केजिया को कहा। Poem 3, rain of the roof. What is the bliss, what is a bliss for the poet in the poem rain of the roof. मतलब ये है कि रेन ऑफ the roof जो आपकी पोएम है इसमें, अ, कवि के लिए क्या आनंद वाली चीज़ है, तो वो है laying on the bed in a joyful mood, मतलब खुशी के मूड में बिस्तर पर रहना।
What revives the sweet memories in the poet's mind, माने कवि के जो मन में, ठीक है, जो मधुर स्मृतियाँ है ना, वो कौन, अ, पुनर्जीवित कर रहा है, उनको कौन वापस ला रहा है? तो यहाँ पर ऑप्शन होगा आपका तो rain drops falling on the roof, है ना, बारिश की बूंदें जो रूफ पर या छत पर गिर रही हो। What does starry spheres mean, ठीक है, स्टारी स्पीयर्स का क्या मतलब है, मतलब तारागण का क्या मतलब है, है ना। तो यहाँ आएगा स्काई फील्ड विथ स्टार्स, तारों से भरा हुआ आकाश, ये बी ऑप्शन होगा। Who are darling dreamers in the poem, ठीक है, तो कविता में जो है तो इसमें चिल्ड्रन, ठीक है, अपने प्यारे बच्चे को जो है चिल्ड्रन आएगा। What are shingles, तो tiles on the roof, A option होगा। वेयर वाज आइंस्टीन बोर्न, ठीक है, तो आइंस्टीन का जन्म कहाँ हुआ था? तो उल्म, बी ऑप्शन होगा, ठीक है, उल्म, है ना, उल्म जर्मनी में, ठीक है। What did Albert's classmates call him, तो अल्बर्ट के जो क्लासमेट थे, जो साथ में पढ़ने वाले थे, वो क्या कहते थे? ब्रदर बोरिंग, ठीक है, सी ऑप्शन होगा, ब्रदर बोरिंग उसको कहते थे। What did Einstein love to play with, मतलब आइंस्टीन को किसके साथ खेलना पसंद था? तो यहाँ ऑप्शन होगा आपका मैकेनिकल टॉयज, है ना, मतलब यांत्रिक खिलौने से, मैकेनिकल टॉयज से खेलना पसंद था। When did Einstein begin to learn playing the violin, मतलब आइंस्टीन ने वायलिन बजाना कब या कब सीखना शुरू किया था? तो at the age of six, माने छः साल की उम्र में। Where did Einstein wish to continue his study, Einstein अपना अध्ययन कहाँ जारी रखना चाहते थे? तो सी ऑप्शन होगा स्विट्जरलैंड, ठीक है। लेसन सिक्स माय चाइल्डहुड, मेरा बचपन। Who is the author of the lesson my childhood, कौन जो है आथर मन लेखक है, मेरे बचपन का जो, जो पार्ट है उसके कौन लेखक है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है। तो यहाँ आएगा ऑप्शन ए आपका APJ Abdul Kalam. When did Kalam become, become India's eleventh president, मतलब uh, जो है uh, कलाम जो है वो भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति कब बने? तो यहाँ आपका डी ऑप्शन होगा 2002 में, 2002 में जो है वो ग्यारहवें राष्ट्रपति भारत के बने। वेयर वाज कलाम बोर्न, ठीक है, कलाम कहाँ जन्म लिया, कलाम कहाँ पैदा हुए थे? तो रामेश्वरम मद्रास स्टेट, ठीक है। What did Kalam's father teach him, मतलब कलाम के पिता ने उन्हें क्या सिखाया? तो ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन, मतलब ईमानदारी और आत्म अनुशासन, ये जो है उन्हें उनके पिताजी ने उनको सिखाया था।
Who gave emotional and material security to Kalam? तो कलाम को भावनात्मक रूप से किसने सुरक्षा प्रदान की थी? तो उनके माता पिता ने, his parents, है ना। तो यहाँ डी ऑप्शन होगा। Who was Kalam's close friend? Kalam के घनिष्ठ जो क्लोज दोस्त कौन थे? तो रामानंद शास्त्री, ठीक है, तो ये ए ऑप्शन आपका होगा। Poem 6, no man are foreign. How do we pollute the earth according to the poet? मतलब हम पृथ्वी को जो है कवि के अनुसार कैसे प्रदूषित करते हैं? तो by hating and killing others, ठीक है, दूसरों से नफरत करके और दूसरों को मारने से, ठीक है, तो by hating and killing others. What are the things in nature that a man needs to live with? मतलब प्रकृति की कौन सी चीज़ें हैं जो एक व्यक्ति को जीवित रहने के लिए आवश्यक है? तो सन, सूर्य, है ना, air, water and plants, all of the, all of this, मतलब उपरोक्त सभी। तो ये डी ऑप्शन होगा, ये सभी चीज़ें जीवित रहने के लिए नीड, नीड होती है, मतलब आवश्यक है। फिर है कि वार माने युद्ध, युद्ध का क्या कारण है? तो ये ए ऑप्शन है आपका कि जो युद्ध का कारण है नफरत, हट्रेड, है ना, ए ऑप्शन होगा यहाँ पर। How is man's vision clouded? माने व्यक्ति का जो सपना होता है, विजन होता है, वो कैसे धूमिल होता है या छवि कैसे खराब होती है, कैसे धूमिल होती है? तो by hate and narrow thinking, माने नफरत और छोटी सोच से, है ना, संकीर्ण मानसिकता से। Who makes the sound quack? Quack की ध्वनि कौन निकाल रहा था? तो डी ऑप्शन होगा duck. What is the duck's wish? मतलब डक की क्या इच्छा है, बतख की क्या इच्छा है? तो to hop like a kangaroo, मतलब कंगारू की तरह कूदने, है ना, की इच्छा है। बी ऑप्शन होगा। Why does the duck praise kangaroo? मतलब जो है बतख जो है कंगारू की प्रेज माने प्रशंसा क्यों करती है? तो for its ability to hop and move, A option होगा। What do the words good gracious show in the poem? माने अच्छाई की जो अभिव्यक्ति है वो इस कविता में क्या शो कर रही है? तो सरप्राइज, आश्चर्य, डी ऑप्शन होगा। Why was the duck feeling bored in the pond? माने जो बतख है उसकी जो फीलिंग है वो कैसी है? उबने जैसी, मतलब एक प्रकार की उब महसूस क्यों कर रही है तालाब में जो है बतख? क्योंकि because of still life, क्योंकि वहाँ जीवन कैसा है, एक प्रकार से स्टिल लाइफ मतलब रुका हुआ है, स्थिर जीवन है, एक ही जगह रहने वाले जिंदगी है।
Lesson eight, reach for the top. Which incident showed that Santosh was concern about her team mates? किस घटना से ये जानकारी मिलती पता चलता है कि संतोष जो है वो अपने साथियों के लिए, अपने टीममेट्स के लिए चिंतित थी। तो giving artificial respiration to them, माने उन्हें जो है एक प्रकार की कौन सी सांस देना, कृत्रिम सांस देना, इस घटना से पता चलता है कि वो अपने साथी के लिए चिंतित थी। यहाँ पर ए ऑप्शन होगा। Why was Santosh sent to a local school? Santosh को जो है स्थानीय स्कूल में क्यों भेजा गया था? तो दे वर पुअर, वे गरीब थे इसलिए, ठीक है, सी ऑप्शन होगा। Why did Santosh leave home for Delhi? मतलब दिल्ली के लिए संतोष ने घर को क्यों छोड़ा? तो to get proper education and avoid marriage, मतलब एक उचित शिक्षा मिल जाए और शादी से बचने के लिए, विवाह से बचने के लिए। How was Santosh attract to mountain climbing? मतलब पर्वत पर जो चढ़ना है, जो पर्वत पर जो चढ़ते हैं, पर्वतारोहण होता है, उसकी तरफ उसका कैसे आकर्षित हुई वो? तो यह आएगा watching some people going up the Aravalli, sorry going up the Aravalli hills from her hostel room. मतलब उसने uh, कुछ लोगों को छात्रावास के कमरे से अरावली की जो पहाड़ी पर जाते हुए देखा था, उससे वो अट्रैक्ट हो गई थी और जो है माउंटेन क्लाइंबिंग का जो है लक्ष्य बनाया। What happened when Santosh scaled up the Mount Everest for the first time? मतलब क्या हुआ जब संतोष ने पहली बार माउंट एवरेस्ट फतेह किया तो क्या हुआ? She become the youngest woman to achieve the feat. मतलब ये है कि यह उपलब्धि हासिल करने वाली सबसे कम उम्र की वो जो है महिला बन गई। सी ऑप्शन होगा यहाँ पर। ड्यूरिंग the training period, मतलब प्रशिक्षण की टाइम के दौरान other pupils would come in at 11 P M and order Maria to, और 11 बजे आते थे अन्य छात्र और मारिया को क्या आदेश देते थे? टू क्लीन द रूम, है ना, कमरे को साफ करने का आदेश देते थे। Sharapova loved reading novels of, मतलब शारापोवा को किसके उपन्यास पढ़ना पसंद थे? तो आर्थर कोनन डॉयल, ये डी ऑप्शन आपका यहाँ पर होगा। What's Sharapova's mantra for success, माने सफलता का मंत्र क्या है? तो शारापोवा की सफलता का मंत्र क्या है? बीइंग कॉम्पिटिटिव, माने जो है प्रतिस्पर्धी होना, या वर्किंग हार्ड, कड़ी मेहनत करना, रिस्पेक्टिंग हर जॉब, अपनी जो है रिस्पेक्ट करना, ऑल ऑफ दिस, है ना, ये सभी तो ऑप्शन आएगा आपका, तो डी ऑप्शन होगा all of this.
Maria Sharapova belongs to, ठीक है, बिलोंग्स टू मतलब जो है मारिया शारापोवा का संबंध किससे है? तो बी रसिया से, ठीक है, यहाँ आएगा आपका बी, रूस से संबंध था उसका। What is the name of Santosh Yadav village? Santosh Yadav के गांव का नाम क्या था? तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन होगा जेनियावास, तो जोनियावास था, ये ऑप्शन होगा। Depressing treatment in the US made Maria, ठीक है, वो निराशाजनक व्यवहार से मारिया क्या बन गई थी? टफ, है ना, ठीक है, तो ये डी ऑप्शन होगा यहाँ पर। What does the tree symbolise in this poem? माने जो वृक्ष है वो इस पोएम में पेड़ किसका प्रतीक है? तो समृद्धि का, है ना, तो ए ऑप्शन होगा prosperity. What helps the tree to grow? पेड़ को बढ़ने में कौन मदद करता है? तो अर्थ, ए ऑप्शन होगा यहाँ पर। What killed the tree? माने पेड़ को किसने मारा? तो स्कॉर्चिंग एंड चॉपिंग, फ्लड्स, बाढ़ ने, ठीक है, और जब हम इसको चाप चाकू से या रौंदा गया या काटा गया, या इरिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, गैर जिम्मेदार व्यवहार से, या ऑल ऑफ this, तो ये डी ऑप्शन आएगा कि all of this. How do the tree dies? मतलब पेड़ कैसे मरते हैं? तो when their roots are uprooted, मतलब जब उनकी जड़ें को जो है उखाड़ दी जाती है तो पेड़ मर जाते हैं, तो सी ऑप्शन होगा। What does the poet equate killing trees with? माने पेड़ों को के मरने की तुलना किससे करता है? किलिंग ह्यूमन बीइंग्स, ठीक है, इंसानों के मरने से, तो सी ऑप्शन होगा यहाँ पर। Whom did the author get by accident, है ना, लेखक को दुर्घटना में जो है दुर्घटना एक्सीडेंट में क्या मिला? तो अ स्लोथ बियर, एक जो है सुस्त भालू मिला, एक आलस, है ना, sloth bear. Where did the author find the sloth bear? माने जो है सुस्त भालू लेखक को कहाँ मिला था? तो in the sugar cane field, मतलब गन्ने के खेत में और, और मैसूर में, नियर मैसूर, तो सी ऑप्शन होगा। Whom did the author present the bear and us sorry as a gift to, मतलब जो है लेखक ने भालू uh, को जो है uh, भालू का जो गिफ्ट है वो किसको दिया था? तो his wife, अपनी पत्नी को एक गिफ्ट के रूप में क्या दिया? एक स्लोथ बियर दिया। What was the name given to the bear? माने उस भालू को क्या नाम दिया गया था, क्या नाम रखा था उसका? ब्रूनो, सी ऑप्शन होगा। Why did the narrator's family decide to leave Bruno in the zoo? माने जो नरेटर जो है इस पार्ट का जो कथाकार है उसके परिवार ने जो है उस ब्रूनो को चिड़ियाघर में छोड़ने का फैसला क्यों किया? तो ए ऑप्शन होगा he was growing too big to be at home, वह जो है घर पर मतलब बड़ा हो रहा था धीरे धीरे वो, इसलिए उसको जो है चिड़ियाघर में छोड़ने का फैसला लिया।
Who is the poet of the poem the snake trying, इसके कौन पोएट है? तो इसके पोएम का नाम है स्नेक ट्राइंग, तो W W E Ross, B option होगा यहाँ पर। Who chased the snake, मतलब सांप का पीछा कौन कर रहा था? तो मैन, है ना, मानव, ठीक है, यहाँ ए ऑप्शन होगा इसका, पीछा करना, ठीक है। Where did the snake lie until observe, मतलब देखे जाने तक सांप कहाँ था, कहाँ पर पड़ा हुआ था? तो ऑन the sand, रेत पर, ठीक है, तो ये सी ऑप्शन होगा। Where did the snake go and disappear, सांप कहाँ गया और गायब हो गया? तो in the ripples of water, वो पानी की जो है लहरों में, अमंग ग्रीन रीड्स और हरे नरकटों के बीच में गायब हो गया, तो ए ऑप्शन होगा यहाँ पर। What is the theme of the poem, मतलब इस पोएम की क्या थीम है, विषय वस्तु क्या है? तो ए ऑप्शन होगा to stop cruelty towards animal, माने जानवरों के प्रति जो क्रूरता है उसको रोकना। लेसन टेन है आपका Kathmandu. Why does the author find himself unable to tear away from the square, तो जो है लेखक अपने आप को वहाँ से हटाने में असमर्थ इसलिए था क्योंकि वहाँ जो है ना the flute music was very sweet, माने बांसुरी का जो संगीत वो बहुत प्यारा था, इसलिए वो वहाँ से हट नहीं पाया। The flutes on the pole of fruit sellers are compare to, तो सी ऑप्शन होगा quills of a porcupine. What atmosphere is there around the Bodhnath stupa, मतलब बोधनाथ स्तूप के आसपास का जो एटमॉस्फेयर है वो किस प्रकार का है? अ सेंस ऑफ स्टिलनेस, मतलब एक प्रकार का बिल्कुल शांत तरीके सा जो है ये वहाँ पर माहौल है, वहाँ का एटमॉस्फेयर ऐसा है, तो ए ऑप्शन होगा। तो which famous Hindu temple in is situated in Kathmandu, तो काठमांडू में कौन सा हिंदुओं का प्रसिद्ध मंदिर है? तो यहाँ आएगा पशुपतिनाथ, ठीक है, सी ऑप्शन होगा इसका। तो Kathmandu is the capital city of, तो काठमांडू जो राजधानी किसकी है? तो बी ऑप्शन होगा नेपाल की। Who is the poet of the poem a slumber did my spirit seal, तो a slumber did my spirit seal का पोएट कौन है? तो विलियम वर्ड्सवर्थ, ये डी ऑप्शन होगा आपका, ठीक है। What does Lucy move with, तो रॉक्स, स्टोन्स, ट्रीज, तो ऑल ऑफ दिस, उपरोक्त सभी के साथ में, ठीक है। What sealed the poet's spirit, इसका जो आंसर है आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना।
What was Lucy doing after her death? तो moving here and there in the, uh, in the, in the earth's course of rotation. फिर है आपका how did the poet feel after his beloved death, मतलब अपने प्रिय की मृत्यु के बाद कवि को कैसा लगा? तो ग्रीफ स्ट्राइकर, मतलब बहुत दुख उसको हुआ। तो ये जो है मैंने आपको जो आपका लिटरेचर का जो ऑब्जेक्टिव थे उन सबको सोल्व करवा दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और मैं, मैंने जो है इसके आगे भी वीडियो बना रखे, आप उनको ज़रूर देखना।